Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है मोहनजोदड़ो। ठीक है, जो Sindhu ghati ki sabhyata चैप्टर का नाम है, उसका पहला स्थल मैंने आप लोगों को ऑलरेडी इसके प्रीवियस वीडियो में पढ़ा रखा है हड़प्पा के बारे में। और आज का जो टॉपिक है वो है सेकेंड स्थल जिसका नाम है मोहनजोदड़ो। तो आज जो भी क्वेश्चन आंसर इसके अंतर्गत है सारे मोहनजोदड़ो से रिलेटेड है। ठीक है, और जो भी एग्ज़ाम में आपके एंट्रेंस के एग्ज़ाम में बीएफए के पूछा जाएगा इसी के अंतर्गत आएगा, इससे बाहर नहीं आएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो पहला क्वेश्चन है वो है सिंधु सभ्यता के उत्खनन में प्राप्त विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो मोहन जो विशाल स्नानागार है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट आते हैं सेकेंड नंबर, मोहनजोदड़ो स्थल के उत्खननकर्ता का क्या नाम है? तो उत्खननकर्ता का नाम है रखाल दास बनर्जी। नेक्स्ट आते हैं थ्री नंबर, मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन कब किया गया था? तो 1922 में किया गया था। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ नंबर, यह स्थल किस नदी के किनारे बसा है? तो सिंधु नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट फाइव नंबर आते हैं, मोहनजोदड़ो किस स्थान में बसा हुआ स्थल है? तो यह सिंधु के लकराना जिले पाकिस्तान में बसा है। नेक्स्ट सिक्स नंबर, विशाल स्नानागार की माप क्या है? ठीक है, तो विशाल जो स्नानागार है उसकी माप है 39 फुट लंबाई, 33 फुट चौड़ाई और 8 फुट गहराई है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं सेवन नंबर, विशाल स्नानागार के किस दिशा में बरामदा नहीं है? बरामदा मतलब आंगन नहीं है, तो पश्चिम की ओर बरामदा नहीं है। नेक्स्ट आते हैं एट नंबर, स्नानागार की किस दिशा की तरफ सीढ़ियां हैं? तो उत्तर तथा दक्षिण दिशा की तरफ सीढ़ियां हैं। नेक्स्ट आते हैं नाइन नंबर, स्नानागार में प्रवेश द्वार कितने हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्नानागार में प्रवेश द्वार कितने हैं? आ, तो छः प्रवेश द्वार है विशाल स्नानागार में। पूछ रहा है कि प्रवेश द्वार कितने हैं, तो वहाँ पे छः प्रवेश द्वार हैं। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पे बता दूं कि जो six number, seven number, eight number, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्वेश्चन, एग्जाम में यूजुअली नहीं पूछे जाते हैं, बस ये आपके नॉलेज के लिए मैंने बताया है। हाँ, नाइन नंबर इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जा सकते हैं और फाइव नंबर भी पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं टेन नंबर, विशाल अन्नागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट इलेवन नंबर, कुमुद वाले सॉरी कुमुद वाले बेल की आकृति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। और ये सब जो आकृति जो प्राप्त होती है, जो चित्र प्राप्त होते हैं, ये सारे आ, इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, इस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। क्योंकि हर जगह से कहीं ना कहीं से जो हिस्ट्री हम पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं से हड़प्पा से मुझे ये चित्र मिला, हड़प्पा से वो मूर्ति मिली, तो ये सारे मूर्ति चित्र ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आप उसे ज़रूर लर्न कर लें। जैसे आते हैं ट्वेल्थ नंबर पे, कांस्य की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ, पूछा जा चुका है ये। तो कांस्य की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। थर्टीन नंबर पे आते हैं कि कांस्य की नर्तकी की मूर्ति की लंबाई क्या है, जो मूर्ति प्राप्त हुई है उसकी लंबाई क्या है? तो 4.5 इंच इसकी लंबाई है। नेक्स्ट आते हैं अब नटराज की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। देख रहे हैं ये मूर्ति, तो ये सब जो मूर्ति प्राप्त हो रही है, मतलब जो बताया गया क्वेश्चन, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट काफ़ी चांसेस होते हैं आने के, तो ये सब अच्छे से लर्न करें। अब आते हैं फिफ्टीन नंबर पे, नटराज की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? तो ऊंचाई जो है सात या आठ इंच है। नेक्स्ट आते हैं सिक्सटीन नंबर पे, नटराज की मूर्ति में कितने हाथ है? तो नटराज की मूर्ति में चार हाथ बने हैं। नेक्स्ट सेवनटीन नंबर, मुर्दों का टीला किसे कहा जाता है? ये काफ़ी मतलब बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मुर्दों का टीला किसे कहा जाता है, तो मोहनजोदा मोहनजोदड़ो को कहा जाता है मुर्दों का टीला। नेक्स्ट आते हैं एटीन नंबर, मुहरों पर पशुपति शिव का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो मुहरों पर पशुपति शिव का चित्र मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट नाइनटीन नंबर, योगी का धड़ कहाँ से मिला है? तो योगी का धड़ मोहनजोदड़ो से मिला, ये भी एक मूर्ति है, ठीक है, ये भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मोहनजोदड़ो की सभ्यता को किस स्थान की सभ्यता के समान माना जाता है? और ये भी काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, मेसोपोटामिया या सुमेरियन की सभ्यता के समान माना जाता है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी वन नंबर, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के समान सभ्यता का अवशेष भारत में किस किस स्थानों पर मिला है? ठीक है, तो पंजाब में मिला है, रोपड़ में मिला है, राजस्थान के कालीबंगा में मिला है और गुजरात के लोथल में मिला है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी टू नंबर, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में वस्तु कला का प्रचलन था, ये किस ये किससे ज्ञात होता है? तो भवनों के अवशेषों, स्नानागार, के से सड़कों से नलियों से सॉरी सड़कों सॉरी मैं फिर से रिपीट कर दूं, भवनों के अवशेषों से, स्नानागार से, सड़कों से, मैं यहाँ पे कोमा देना भूल गई फ्रेंड्स, तो ये स्नानागार अलग है, फिर सड़कों से पता चला है, फिर नलियों से पता चला है तथा भित्ति चित्रों से पता चला है। नेक्स्ट 23 नंबर, इस समय भवनों का निर्माण किससे होता था? तो इस समय जो मोहनजोदाड़ो के समय जो भवन का निर्माण होता था तो वो किससे होता था? तो पक्की लाल ईंटों से होता था। नेक्स्ट 24 नंबर, मोहनजोदड़ो से प्राप्त दाढ़ी वाली योगी की सुंदर मूर्ति किससे बनी है? तो पत्थर से बनी है। ठीक है, जो योगी की मूर्ति जो प्राप्त हुई थी जिसके आ, तो वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई और ये बनी किससे है? तो पत्थर से बनी है ये मूर्ति। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर, मोहनजोदड़ो से मोहनजोदड़ो से मिट्टी की कितनी मोहर प्राप्त हुई है? मतलब मिट्टी की सिर्फ कितनी मोहरें प्राप्त हुई है? तो तीन मोहरें प्राप्त हुई है। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर, मोहनजोदड़ो से स्नानागार के पूर्व में स्थित स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? तो कुषाण काल में हुआ था। ये भी बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन नंबर, किस स्थल के टीले को स्तूप टीला की संज्ञा दी गई है? तो मोहनजोदड़ो को, ठीक है, स्तूप की टीला की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट ट्वेंटी एट नंबर, किस स्थल में संगमरमर का साक्ष्य मिला है? तो मोहनजोदड़ो में संगमरमर का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर, सबसे बड़ी सड़कें कहाँ मिली है? तो जो सबसे बड़ी सड़कें हैं मोहनजोदड़ो से मिली है। एंड नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आते हैं थर्टी नंबर, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव की मुहर पर योगी की मुद्रा में कितने पशुओं का अंकन है और कौन-कौन है? तो चार पशुओं का अंकन है, जो आ, मुद्रा जो है मुहरे है, ठीक है, मुद्रा मुहरे या सिक्का एक ही हुआ, ठीक है, तीनों का मीनिंग एक ही हुआ, या तो मुहरे बोली, यूजुअली जो Sindhu ghati ki sabhyata में है वो मुहरे से प्रसिद्ध है ये नाम, आप इसको मुद्रा भी बोल सकते हैं, यानी पैसा सिक्का, ठीक है। तो उस पर पशुपति शिव का चित्र तो बना ही है, साथ चार पशुओं का भी चित्र बना है जो योगी मुद्रा में है, और वो चार पशु हैं चीता, पहला है चीता, दूसरा है हाथी, तीसरा है गेंडा और चौथा है भैंसा। और ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये रहा आज का जो मोहनजोदड़ो के अंतर्गत जितने भी थर्टी क्वेश्चंस थे, ये सारे थर्टी के थर्टी इंपॉर्टेंट है। आप ही लर्न कर ले, और जो मैंने बीच बीच में बता बताती भी हूँ कि कौन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो सब पे ज़्यादा ही फोकस करें, ठीक है, उसको बार बार लर्न करें ताकि आपको अच्छे से मतलब एकदम से याद हो जाए, ताकि आप भूले नहीं।
तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आए और कोई भी डाउट है, कुछ भी है तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट करके। और वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए अगर आप वीडियोस देख रहे हैं तो, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। एंड और भी कुछ क्वेश्चंस पूछना है तो आप वो भी पूछ सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियो से रिलेटेड सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो फ्रेंड्स फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्ते।